मुंबई इंडियन्स ने आईपेल 12 के रोवांचक फाइनल मुकाबले में चनने सुपर किंग्स को एक रन से हराकर टूनामेंट का खिताब अपने नाम कर लिया हैदरबाद के राजीव गांधी इंटरनेशनल स्टेडियम में खेले गए फाइनल मुकाबले में पहले बल्ले बाजी करते वे मुंबई इंडियन्स के टीम ने आठ विकेट खोकर 149 रन बनाए और जवाब में चेनई 148 रन ही बना पाई और इसके साथ ही मुंबई चार बार IPL का खिताब जीतने वाली पहली टीम बन चुकी है जस्परीद बुमरा, राहुल चाहर और लेसित मलिंगा की कसी हुई गएंद बाजी की बदोलत मुमई इंडियन्स ने फाइनल मैच बड़े ही रोमांचक तरीके से अपने नाम किया आपको बता दे कि चैनेई के सामने 150 रनों का लक्षे था लेकिन चैनेई की टीम साथ विकेट पर 148 रन ही बना पाई और इस मैच का परणाम अंतिम गैन पर निकला जिसमें चैनेई को दो रनों की दरकार थी लेकिन मलिंगा ने यौकर पर शार्दो ठाकुर को LBW आउट कर दिया इसके बाद पूरे मैधान में मुम्माईं के फैंस में जशन का माहोल चा गया और IPL का खिताब मुम्माई इंडियन स्टीम ने अपने नाम कर लिया